हेलो पेरे बच्चो तोड़ा में दोहजार में ना अब यह आप लोग कमेंट करके बताएंगे पहले हम लोग स्वाल करेंगे ना एडवांस करके बताएंगे पहले सीखते हैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दोजार दस यह बारा के आइटी अडवांस बताता आपको दुबारा फिर बताता हूं सब्सक्राइब बसमें मतलव हों इसकी से यह बारा किम कर दो बच्चो की प्लस का मतलब हो गया कम कर देना तो कितना हो गया पांच और बारा सत्रा आप मैंसे एक कम कर दो तो 16 अपन में 8 यह गया बच्चो दो दो का मतलब हो गया 9p 8 से डिवाइड क्यों गया तो मैंने सिखाय था अगर सम अ Sum of Electron आपका 8 से जिएदा होगा तो आप अ से करेंगे केस बें सिख आ रहा था बच्चो सम सम थे गया होगा और ऊंना सम उठीयों एक्टो दो साइड यह गरेंगे इसमें 8 से डिवाइड कर देंगे बच्चों है न यह concept था हमारा NO3- है तो nitrogen के balance cell में कितने electron वही 5 बच्चों अच्छा एक oxygen में 6 होता है तो 3 में कितना हो गया 18 electrons हो गया और एक electron हमने add कर दिया तो यह हो गया 19 और 5 24 तो 24 अपन में 8 यह हो गया बच्चों 3 तो 3 का मतलब हो गया SP2 क्या हो गया बच्चों SP2 हो गया क्योंकि sum of electron यहाँ पे 8 से ज़्यादा था यहाँ पर बात करते हैं तो बच्चों यह हो गया 5 एक hydrogen के balance में 1 होता है तो 4 के balance में 4 हो गया तो 4 और minus 1 तो यह कितना हो गया अच्छा बटा यह 8 तो इसका मतलब क्या हो गया अब आप 2 से डिवाइड करेंगे अगर sum of electron 8 है या 8 से कम है तो आप 2 से डिवाइड करेंगे किस से करेंगे बच्चों तो यह हो गया आपका चार और चार का मतलब हो गया sp3 यह तो हो गया अपना shortcut वाला method बच्चों अब मैं इसका structure यह बना के दिखाएता हूं नह 4 हो गया बच्चों ammonium iron इसका कैसा बनेगा tetrahedron like structure बनेगा यह बनेगा बच्चों structure चार सिगमा है तो इसमें चार सिगमा प्लस 0 loan pair is equal to 4, 4 का मतलब sp3 इसकी बात करेंगा बच्चों तो NO2, NO3 माइनस है तो N, यहाँ पर double bond हो गया बच्चों है ना प्लस कि नाइट्समें 5 एक दबलवर्ण बना दिया एक प्लस लगा दिया यह वी जबसिक मान बच्चों कि हों गए और जिरलोण पर हो गए इसका मतलब कि हो गया here हए ह हो गया क्या हो होगे तो हमारे साटकर से भी ही आ रहा है और हमने बच्चों बना कर देख लिया इससे भी यही आ रहा दोनों चीजों से सेम आंसर आ रहा आपका जो आपको बहतर लगे क्या वोला मैंने जो आपको बहतर लगे आप उसको फॉलो करें अब आंसर देखते हैं तो बच्चो एनो टू प्लस का हो गया SP SP किसमें है इन दोनों में है उसके बाद बच्चो NO3 माइनस का हो गया SP2 तो SP2 सिर्फ बच्चो उसके अंदर है और NH4 का हो गया SP3 तो बच्चो आपका अंसर आ गया B और को आप्शन तो मुझे दिखनी रहे इन दोनों आप्शन में था लेकर यहां पर बच्चो SP3 आ गया थ तो आंसर हो गया B अब आप लोग बच्चो कमेंट करेंगे जरूर बताएंगे मुझे कि वीडियो के जो solution था या फिर इस question के अंदर जो था उसका level क्या था easy था moderate था या difficult था और एक और चीज़ आप बच्चो सारे questions को अपनी कॉपी में नोट करते रहें concept सीखते रहें ज जरूर से जरूर तो बाकी आज बच्चो इतना ही बाकी मिलते हैं next video के अंदर